गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के daily current affairs में स्वागत है। आज के इस सेशन में हम 13 अप्रैल के सभी current affairs को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो इवनिंग में 6 बजे तक Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल पर आपको इसकी पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट। आपके लिए एक बिग अनाउंसमेंट है फ्रेंड्स, आप सभी के लिए रेलवे एग्जाम के लिए लाइव क्लासेस यूट्यूब पर शुरू होने वाली है मंडे से इवनिंग में 4 से 6 बजे तक। फ्री है आपके लिए, यूट्यूब पर है। आप जितने भी स्टूडेंट हैं सभी लाइव बैच को जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि आने वाली रेलवे के एग्जाम में आपको अधिकतर क्वेश्चन यहीं से देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, फ्री है तो ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं जो कि टारगेट बैच है हमारा, तो आप रूट एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर आपके लिए रेलवे की टारगेट बैच अवेलेबल है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में। और ये क्लासेस यूट्यूब पर Crazy GkTrick पर आपके लिए फ्री है, तो यूट्यूब चैनल पर आप देखिए 4 से 6 बजे तक इवनिंग में, मंडे से ये शुरू हो जाएगी, देखना ना भूले, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, आइए क्वेश्चन ऑफ द डे की बात कर लेते हैं, जिनका आंसर करना है आपको कमेंट बॉक्स में। संविधान की कौन सी अनुसूची भाषाओं से संबंधित है? पहला, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहां किया गया? और थर्ड, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष कौन है? ठीक है, मिड वीडियो में और भी क्वेश्चन एड ऑन हो सकते हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिए। आइए आज के current affairs का सबसे पहला क्वेश्चन, <coughs> सॉरी, किस संस्था द्वारा global trade outlook and statistics report जारी की गई? तो नाम से समझ में आ जाएगा, ट्रेड की रिपोर्ट है तो इसे जारी किया गया होगा डब्ल्यूटीओ के द्वारा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। संस्था की बात करें तो एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि पूरे वर्ल्ड में फेयर ट्रेड को बनाए रखने के लिए काम करता है। पूरे जो देश है, इसकी मेंबर कंट्री है, उनके मध्य में आज व्यापार के लिए आपसी सहयोग को स्थापित करना, सहयोग बनाए रखना इस संस्था का मुख्य कार्य है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। इसने जारी की है हाल ही में global trade outlook and statistics report. कुछ चीजों को हाईलाइट किया है इस रिपोर्ट में इसने। अगर इसकी बात करें तो इसने कहा है कि जो वर्ल्ड में ट्रेड हुआ है 2024 में 2.6% था, जो कि 2025 में 3.3% तक बढ़ने का अनुमान है। इसके अलावा इसने बोला है कि वर्ल्ड की जो जीडीपी ग्रोथ है वो बहुत ही स्लो हुई है। 2022 में वर्ल्ड की जीडीपी ग्रोथ ऑल ओवर 3.1% थी, 2023 में ये घटकर 2.7% तक रह गई। इसके अलावा जो वर्ल्ड वाइड ट्रेड हुआ है उसको अगर अमेरिकी डॉलर मूल्य में मापे तो 2023 के तुलना में 2023 में 5% ये गिर गया है और ये 24.01 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है 2023 में। मतलब 2022 से कंपेयर करें तो 5% तक अमेरिकी डॉलर में वैल्यू गिरी है ट्रेड की। डब्ल्यूटीओ के बारे में आपको बता ही चुका हूं कि संस्था क्या काम करती है। इसकी स्थापना की गई थी 1995। इसके पहले ट्रेड के लिए गेट नाम की संस्था काम करती थी, जिसकी स्थापना 1948 में की गई। गेट को 1995 में खत्म किया गया और उसके स्थान पर 1995 में बनी डब्ल्यूटीओ। 164 मेंबर कंट्री है। स्विट्जरलैंड के जेनेवा में डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर है। नगोजी ओकोन्जो इवेला डब्ल्यूटीओ के डायरेक्टर जनरल के पद पर है। डब्ल्यूटीओ कौन सी रिपोर्ट जारी करता है? तो global trade outlook and statistics report किसके द्वारा जारी की गई? डब्ल्यूटीओ के द्वारा। ओके, सेकंड क्वेश्चन, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहां किया जा रहा है? तो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किया जा रहा है इस साल किर्गिस्तान में। आंसर सी हो जाएगा। किर्गिस्तान के बिश्केक, जो कि किर्गिस्तान की कैपिटल है, यहां पर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किया जा रहा है। 11 से लेकर 16 अप्रैल तक इसका आयोजन किया जाएगा। ठीक है, इस साल ये थर्टी सेवेंथ एडिशन है जो कि किर्गिस्तान में आयोजित हो रहा है एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप का, और इसमें भारत की ओर से 30 रेसलर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। लास्ट ईयर 2023 में 36वां एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था कजाकिस्तान के अस्ताना में, उसे भी याद रखिए। ठीक है, अब देखिए 11 तारीख को शुरू हुआ है, जब खत्म होगा तो हम पूरी डिटेल पढ़ेंगे, मेडल डेली पढ़ेंगे, इंडियन रेसलर कौन कौन से मेडल लेकर आए इनकी बात करेंगे। लेकिन 11 अप्रैल को पहले दिन के जो इवेंट हुए हैं उसमें भारत के उदित ने पुरुषों के 57 किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल अपने नाम किया, अभिमन्यु ने पुरुषों के 70 किलोग्राम भार वर्ग में और विक्की ने पुरुषों के नाइनटीन सेवन, अ, 97 किलोग्राम भार वर्ग में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम। यह पहले दिन के इवेंट थे जो इंडिया के प्लेयर रेसलर लेकर आए हैं कोई मेडल। अभी छोड़ सकते हो, लेकिन जब हम 16 अप्रैल के बाद इसकी मेडल टेली को देखेंगे तो हम एक साथ सभी की बात करेंगे। ठीक है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में आयोजित कहाँ की जा रही है? तो ये किर्गिस्तान में आयोजित की जा रही है। आगे आ जाएं, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में पुरुष टूर्नामेंट की शुरुआत 1979 में की गई थी और महिलाओं के लिए टूर्नामेंट शुरू किया गया था 1996 में। हाल ही में किस देश ने अंगारा ए फाइव रॉकेट को लॉन्च किया है? तो अंगारा ए फाइव रॉकेट को लॉन्च, लॉन्च किया है रशिया, रूस का रॉकेट है। ठीक है, रूस की अंतरिक्ष एजेंसी ने इसे लॉन्च किया। नाम क्या है? अंगारा ए फाइव रॉकेट। रूस के work horse proton launcher rocket को सफल बनाना अंगारा ए फाइव रॉकेट को लॉन्च किए जाने का मुख्य उद्देश्य किसका है ये याद रख लीजिए, तो रशिया का रॉकेट है, हाल ही में लॉन्च किया गया। अगला क्वेश्चन, दुनिया के पहले साइबर क्राइम इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तो देखिए वर्ल्ड के जो टॉप साइबर एक्सपर्ट थे उन्होंने 3 साल के डेटा को मिलाकर पहली बार एक इंडेक्स बनाया है जिसे नाम दिया गया साइबर क्राइम इंडेक्स।
सौ देशों को इस इंडेक्स में सम्मिलित किया गया है। पहली बार ही ये इंडेक्स आया। साइबर क्राइम, आप समझते हैं कंप्यूटर नेटवर्क के माध्यम से जो क्राइम किए जाते हैं उसे साइबर क्राइम कहते हैं। धोखाधड़ी, जैसे बैंक से आपके पैसे डिडक्ट हो गए, है ना, कॉल से आपको फ्रॉड हो गया, आपका पिन कोड मांग लिया, ये सब क्या साइबर फ्रॉड है, है ना। इसके अलावा डायरेक्ट आपके कंप्यूटर में एक्सेस किसी ने ले लिया हो इन अवैधानिक तरीके से, ये सारे साइबर क्राइम। अब सौ देशों के डेटा को कलेक्ट किया गया किया गया साइबर क्राइम इंडेक्स में, और इसमें साइबर क्राइम के मामले में भारत को दसवीं रैंक पर रखा गया। पहली बार इंडेक्स आया तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तीन साल के शोध के बाद जो वर्ल्ड के साइबर एक्सपर्ट थे, अंतर्राष्ट्रीय टीम थी, उन्होंने वर्ल्ड साइबर अपराध सूचकांक को जारी किया। सौ देशों को रैंक दी गई है। पहले नंबर पर साइबर क्राइम के मामले में रखा गया है रशिया, सेकंड पर नाम आता है यूक्रेन का, थर्ड पर नाम आता है चाइना और फोर्थ पर नाम आता है अमेरिका का। इंडिया का स्थान है दसवां। हाँ, एक कमेंट मैंने पढ़ा था जहां पर एक स्टूडेंट का कमेंट था कि सर आप जो अंडरलाइन करते हो उसको प्रॉपर करिए, ये चिड़िया कुछ ऐसा ही था कि चिड़िया मत उड़ाइए, प्रॉपर अंडरलाइन करिए। तो समझिए कि मैं यहाँ पर आपको आप प्रॉपर बिल्कुल लाइन टू लाइन अंडरलाइन के लिए मैं आपको ये नहीं दे रहा हूँ, बाकी आपको याद हो इसके लिए मैं आपके लिए अंडरलाइन करता हूँ। आप चिड़िया उड़े, तोता उड़े, कुछ भी उड़े, पर आपका उद्देश्य पढ़ना है और सिलेक्शन लेना है, इसको समझिए, ठीक है ना। तो सिलेक्शन लीजिए, चिड़िया और कौवों में मत उलझिए, ध्यान से पढ़िए। जो मैं हाईलाइट करता हूं वो मैं आपको बता देता हूं। अब मैं इस पे ध्यान दूं कि मैंने लाइन कैसी खींची है, तो फिर मेरा ध्यान इससे हटेगा ना कि मैं आपको पढ़ा क्या रहा हूं, ठीक है, डिस्ट्रैक्ट होऊंगा ना मैं। चलिए, तो रशिया पहले स्थान पर है, सेकंड पर यूक्रेन, थर्ड पर चीन और चौथे नंबर पर है अमेरिका। टेंथ प्लेस पर आता है इस इंडेक्स में इंडिया। कंफर्म, ठीक है। अब किसने जारी की है, किसने मिलकर विकसित किया है, ये क्वेश्चन नहीं आएगा। तो इंटरनेशनल साइबर एक्सपर्ट की टीम हमने यहाँ पर हाईलाइट कर दिया, उनके द्वारा इस रिपोर्ट को निकाला गया। यहाँ पर पर्टिकुलर स्कोर भी दिया गया है साइबर अपराध के मामले में, तो 58.39 स्कोर के साथ रशिया पहले स्थान पर है। भारत की बात करें तो भारत देखिए दसवें स्थान पर है 6.13 स्कोर के साथ। कौन सा इंडेक्स है? साइबर क्राइम इंडेक्स, या इसे कहा जाए वर्ल्ड साइबर क्राइम इंडेक्स, पहली बार ही जारी किया गया। विश्व लेखन संगठन द्वारा किस भारतीय साहित्यकार को वर्ल्ड लिटरेरी प्राइज से सम्मानित किया गया? तो देखिए वर्ल्ड राइटर्स एसोसिएशन ने वर्ल्ड लिटरेरी प्राइज से सम्मानित किया है भारत के साहित्यकार या भारत की साहित्यकार ममता जी सागर को। ममता जी सागर की बात करें तो कर्नाटक के बेंगलुरु से बिलोंग करती है और कन्नड़ भाषा की साहित्यकार है। यह भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ममता जी सागर कन्नड़ भाषा की साहित्यकार हैं, जिन्हें वर्ल्ड लिटरेरी प्राइज हाल ही में दिया गया। याद रहेगा, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। कन्नड़ कवि और नाटककार हैं ममता जी सागर, जिन्हें विश्व लेखन संगठन द्वारा साहित्य के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए, कन्नड़ भाषा से संबंधित है ये, साहित्य के क्षेत्र में इनके योगदान के लिए विश्व साहित्यिक पुरस्कार दिया गया। ये जो अवार्ड है नाइजीरिया के अबूजा में आयोजित किया गया था और यहीं पर इन्हें दिया गया, ठीक है ना। तो विश्व साहित्यिक पुरस्कार किसे दिया गया? तो भारत की ममता जी सागर को दिया गया। आगे आइए, किस भारतीय को American president gold volunteer service award 2024 से सम्मानित किया गया? तो ये इंडियन है भारत के लोकेश मुनि, जो कि एक जैन मुनि है, जैन संत, जैन मुनि लोकेश मुनि। इन्हें American president gold volunteer service award 2024 से हाल ही में सम्मानित किया गया। देखिए, ये अवार्ड की पहले बात करते हैं तो आप समझिए कि वॉलेंटियर को किस अमेरिका में किसी भी वॉलेंटियर को दिया जा सकता है, वर्ल्ड का कोई भी वॉलेंटियर हो जिसने अमेरिका में काम किया हो वॉलेंटियर के रूप में, तो ऐसे किसी भी वर्ल्ड के व्यक्ति को यह अवार्ड दिया जा सकता है। डिटेल में फिर बताऊंगा, ठीक है। किसे दिया गया पहले ये देखिए, लोकेश मुनि, ठीक है। यहां पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं। जैन आचार्य है लोकेश मुनि, इन्हें अमेरिकी राष्ट्रपति ने गोल्ड वॉलंटियर सर्विस अवार्ड से हाल ही में सम्मानित किया, ठीक है। किस लिए दिया गया? तो ह्यूमैनिटी के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया गया। अब देखिए दिया किसको जाता है वो समझेंगे हम। आचार्य लोकेश जैन मुनि है कौन? तो भारत में एक गैर सरकारी संगठन अहिंसा विश्व भारत और विश्व शांति केंद्र, ये एक संस्थान है, इसके संस्थापक है, इंडियन है। अब अमेरिका में क्यों दिया गया? तो देखिए अमेरिका में ये जो अवार्ड है 2003 में शुरू किया गया था, उस वक्त के प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश के द्वारा। अमेरिका में उस व्यक्ति को यह अवार्ड दिया जा सकता है जिसने अमेरिका में कम से कम 500 घंटे वॉलेंटियर के रूप में काम किया, अपनी सेवा प्रदान की हो, सर्विस दी हो वॉलेंटियर के रूप में, और उस सर्विस का पॉजिटिव इफेक्ट आया हो वहां पर लोगों पर या समाज पर। तो ऐसे किसी भी व्यक्ति को, चाहे किसी भी देश से बिलोंग करता हो, ऐसे किसी भी व्यक्ति को American president volunteer service award से सम्मानित किया जा सकता है। 2024 का यह अवार्ड भारत के आचार्य लोकेश मुनि को दिया गया, ठीक है। आगे बढ़िए, एक सेकंड रुकिएगा। चलिए, भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बनाया जाएगा? तो वर्ल्ड का सबसे बड़ा रिन्यूएबल एनर्जी पार्क डेवलप किया जा रहा है भारत के गुजरात राज्य में कच्छ के रण के पश्चिम, जो कि नियर पाकिस्तान बाउंड्री, पाकिस्तान सीमा के निकट कच्छ के रण में गुजरात में।
वर्ल्ड का सबसे बड़ा रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बनाया जा रहा है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं कि इमेज है। रिन्यूएबल एनर्जी आप सभी जानते हैं, ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए, का, कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाए बढ़ावा दिया जाना बहुत जरूरी, ठीक है ना। सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ये सब रिन्यूएबल एनर्जी। तो ये हाइब्रिड मॉडल है जहां पर दोनों तरह की, मतलब सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा दोनों पर काम किया जा रहा है एक साथ। तो गुजरात के कच्छ के खावड़ा में एक गांव है खावड़ा, यहां पर भारत में दुनिया का सबसे बड़ा रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बनाया जा रहा है। देखिए 538 वर्ग किलोमीटर एरिया में यह फैला होगा। पेरिस का जो एरिया है उससे पांच गुना ज्यादा है, 538 वर्ग किलोमीटर एरिया में यह फैला होगा। ठीक है, इसकी बात करें तो डेढ़ लाख करोड़ इसकी लागत आने वाली है टोटल। तीस हजार मेगावाट इसकी विद्युत उत्पादन क्षमता होगी। तीस हजार मेगावाट में से छब्बीस हजार मेगावाट सौर ऊर्जा से आएगी और बाकी का चार हजार मेगावाट पवन ऊर्जा से बनाया जाएगा, रिन्यूएबल एनर्जी। ठीक है ना। तो तीस हजार मेगावाट का ये पार्क है जो कि दुनिया का <coughs> सबसे बड़ा रिन्यूएबल एनर्जी पार्क है। इस साल दिसंबर के एंड तक 50% काम पूरा कर लिया जाएगा और ऑलमोस्ट चौदह हजार मेगावाट का उत्पादन शुरू भी हो जाएगा। लेकिन ऑल ओवर तीस हजार मेगावाट की ये परियोजना, ठीक है ना। गुजरात में कहां पर है? कच्छ के खावड़ा में। ठीक है, अदानी ग्रुप इसमें लगा हुआ है। अदानी ग्रुप के पास इसका काफी सारे और भी इंस्टीट्यूशन इन्वॉल्व है, लेकिन मेनली यहाँ पर अदानी ग्रुप काम कर रहा है। ठीक है ना। तो तीस हजार मेगावाट का विद्युत उत्पादन क्षमता का लक्ष्य रखा गया है, पांच साल में पूरी तरह से डेवलप हो जाएगा। किस देश ने विश्व व्यापार संगठन में चावल के लिए शांति खंड मतलब द पीस क्लॉज लागू किया है? तो चावल के लिए पांचवी बार लगातार पीस क्लॉज लागू किया है डब्ल्यूटीओ में इंडिया ने। अब आपको समझ नहीं आया कि सर ये द पीस क्लॉज क्या है, पीस क्लॉज क्या है, तो आगे समझिए। देखिए भारत ने डब्ल्यूटीओ एक्चुअल में होता क्या है कि चावल के लिए कृषि समझौता जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का, उसके तहत चावल के लिए न्यूनतम टेन परसेंट की, मतलब एक ऑन एवरेज टेन परसेंट तक की सब्सिडी दी जा सकती है। लेकिन कुछ विकासशील देश ऐसे हैं जिनको इसमें छूट दी गई है कि वो इससे ज्यादा भी अगर सब्सिडी देते हैं अपने चावल किसानों को तो उनको उल्लंघन नहीं माना जाएगा डब्ल्यूटीओ की इस ट्रीटी का या इस समझौते का। विकसित देश नहीं कर सकते, लेकिन विकासशील देश टेन परसेंट से ज्यादा भी अगर कभी सब्सिडी देते हैं तो ठीक है, उनके लिए वो प्रावधान कुछ किए गए हैं, कुछ छूट दी गई। अब अगर टेन परसेंट से ज्यादा सब्सिडी दी जाती है चावल पर तो वो है पीस क्लॉज का उसके ऊपर चले जाती है। मतलब पहले दस परसेंट ही है लेकिन उसके ऊपर भी कुछ दे देते हैं, तो फिर पीस क्लॉज अनाउंस करना पड़ता है डब्ल्यूटीओ में। अब भारत ने क्या किया है कि डब्ल्यूटीओ को बताया है कि दो हज़ार बाईस-तेईस में, पिछले चार साल से तो हो ही रहा है, दो हज़ार बाईस-तेईस में भी भारत के चावल उत्पादन का मूल्य बावन पॉइंट आठ बिलियन डॉलर है, जिसमें से किसानों को छह पॉइंट तीन नौ बिलियन डॉलर की सब्सिडी दी गई है भारत। एक फेयर ट्रेड को बनाए रखने के लिए इंटरनेशनली लेवल पर सभी देश जो कि डब्ल्यूटीओ के मेंबर हैं उनको ये आ, बोल सकते हैं कि उनको कहा गया है कि भाई वो दस परसेंट से ज्यादा सब्सिडी नहीं दे सकते, लेकिन भारत ने इस बार बारह परसेंट सब्सिडी दी है। दस परसेंट एक सीमा है, इसका उल्लंघन किया है इंडिया ने वैश्विक व्यापार के नियमों के अनुसार। दस परसेंट की सीमा है कि सब्सिडी दे सकते हो आप चावल पर, लेकिन इंडिया ने दी है इस साल बारह परसेंट और लगातार पांच बार से हम दस परसेंट से ज्यादा ही सब्सिडी दे रहे हैं। अब इंडिया बचेगा क्यों? मतलब ट्रीटी का तो उल्लंघन हुआ है ना, तो इसके लिए एक और ट्रीटी हुई थी दो हज़ार तेरह में डब्ल्यूटीओ की बाली मंत्री परिषद या मंत्री स्तरीय एक बैठक हुई थी बाली में दो हज़ार तेरह में, और इसमें कहा गया था कि भाई हम विकासशील देशों को इसमें छूट दे रहे हैं कि वो दस परसेंट से ज्यादा भी आ, सब्सिडी दे सकते हैं अपने किसानों को, क्योंकि उनको अभी डेवलप करना है। तो इंडिया ने भी अनाउंस किया है, यही कहलाता है पीस क्लॉज। इंडिया ने अनाउंस किया है कि हमने पीस क्लॉज का यूज किया है, हम व्यापार के लिए सब्सिडी नहीं दे रहे, बल्कि हमारी खाद्यान्न की जो जरूरत है देश में, जितना हमको खाने के लिए चाहिए उतना तो हम उगाएं और किसानों को इसके लिए प्रोत्साहित करें, इसलिए हमने सब्सिडी बढ़ाई। वर्ल्ड ट्रेड, हमको विश्व में उसका व्यापार नहीं करना, हमको अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए ये काम करना पड़ा। तो यही है पीस क्लॉज जो कि विकासशील देशों को छूट देता है। तो भारत ने लगातार पांचवी बार पीस क्लॉज अनाउंस किया है डब्ल्यूटीओ में। ठीक है, चलो, भारत में ब्रिटेन की पहली महिला उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया? तो भारत में ब्रिटेन की पहली महिला उच्चायुक्त नियुक्त की गई, जिन्हें कहा जाता है high commissioner to India Lindy Cameron. Answer हो जाएगा आंसर। ठीक है, यहां पर आप इमेज देख सकते हैं। ब्रिटिश उच्चायोग में, ब्रिटिश हाई, हाई कमीशन में अपॉइंट की गई है Linda Cameron, first female high commissioner to India. ठीक है, भारत की ओर से पहली फीमेल है जो कि ब्रिटेन में, ब्रिटेन की पहली महिला उच्चायुक्त नियुक्त की गई। कौन है ये? लिंडी कैमरन। ठीक है, चलिए आगे आते हैं, लास्ट क्वेश्चन है हमारा। चर्चा में रहा वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी किस राज्य में स्थित है? तो वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो आपको नाम से समझ में आएगा, राहुल गांधी वायनाड से लोकसभा के सांसद है ना, तो कहां आता है? केरल में। आंसर हो जाएगा आंसर भी। अब आपके दिमाग में आएगा कि वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अभी सुर्खियों में क्यों है? तो हाल ही में इस सेंचुरी में सुल्तान बाथरी वन रेंज में आग लग गई, जिसके कारण सौ हेक्टेयर का जंगल जल गया है वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी।
ठीक है, केरल राज्य की सेंचुरी है, याद रखिएगा। ठीक है, पश्चिमी घाट में केरल के वायनाड में स्थित है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक पार्ट है जो कि यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी शामिल। कौन? नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। इसी का एक पार्ट है वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यहां पर केरल के अगर हम नेशनल पार्क की बात करते हैं तो हमें याद रखना चाहिए silent valley national park Kerala में, ठीक है, अशांत घाटी भी बोलते हैं, एग्जाम में काफी पूछा जाता है। पेरियार नेशनल पार्क केरल में, मेथी केतन नेशनल पार्क कहां पर है? केरल, ठीक है। और इसके अलावा Anamudi national park Kerala, Ernakulam national park Kerala. यहां पर आप मैप में देखेंगे तो साइलेंट वैली, अर्नाकुलम, ठीक है, अन्नामुडी, मेथी केतन और ये है पेरियार नेशनल पार्क, ठीक है। तो पांच नेशनल पार्क हमको देखने को मिलते हैं केरल राज्य में। और वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी कहाँ है? भारत के केरल राज्य में। कंफर्म। तो यहां पर हमने 13 अप्रैल के सभी करंट अफेयर को डिटेल में समझा। आगे बढ़ने से पहले Railway Target Batch के बारे में मैं आपको बता चुका हूं। लाइव क्लासेस यूट्यूब पर भी रहेगी फ्री ऑफ कॉस्ट, मंडे से इवनिंग में 4 बजे से। और टारगेट बैच आपका एप्लीकेशन में अवेलेबल है, बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। रेलवे की जितनी भी एग्जाम्स आने वाली है उनके लिए ये सिंगल बैच है, सभी कवर हो जाएगी एक साथ। ओके, लाइव क्लासेस यहाँ भी रहेगी, रिकॉर्डेड बैच रहेगी एप्लीकेशन में ही, और मॉक टेस्ट भी आपको एप्लीकेशन में ही मिल जाएंगे। इसके अलावा हमारे ऑल सब्जेक्ट जीएस के जो हैं उनका ई बुक कलेक्शन भी अब आपके लिए Crazy GkTrick के रूट एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। इंडिया की हर एग्जाम में, चाहे स्टेट की एग्जाम हो, सेंट्रल की एग्जाम हो, सभी कवर हो जाएगी। सारे जीएस के सब्जेक्ट यहीं पर एक सिंगल ई बुक में आपके कवर हो जाएंगे। कोई भी डाउट आता है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। ओके, आइए लास्ट डे के करंट अफेयर का रिवीजन कर लेते हैं। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में भारत के कुल कितनी यूनिवर्सिटी शामिल है? तो ये है 69। जगजीत पवाड़िया को अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के मेंबर के रूप में चुना गया। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थित है। आसियान देशों में अपनी चल रही विदेशी तैनाती के हिस्से के रूप में भारत का कौन सा जहाज ब्रुनेई मुएरा पहुंचा है? तो यह पहुंचा है समुद्र पहरेदार। सरहुल त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है भारत के झारखंड राज्य में। चर्चा में रहा सी डोम डिफेंस सिस्टम किस देश का है? तो यह है इजराइल का। इसके बाद एशियाई विकास बैंक ने फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार चौबीस चौबीस पच्चीस के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ सात परसेंट रहने का अनुमान लगाया है।
ग्यारह अप्रैल को समाज सुधारक महात्मा ज्योतिबा फूले की एक सौ जयंती मनाई गई। इन्होंने कौन सी बुक लिखी है? तो ये है गुलामगिरी, है ना। हर साल किस दिन को, यहां पर कमेंट में यह जरूर बताइएगा कि इन्होंने किस समाज की स्थापना की थी कमेंट में, ओके। हर साल किस दिन को विश्व पार्किंसंस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है ग्यारह अप्रैल को। भारत सरकार ने किन किसानों के लिए सीडीपी सुरक्षा पोर्टल को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च की गई है बागबानी किसानों के लिए, हॉर्टिकल्चर फार्मर्स के लिए। लास्ट क्वेश्चन था, चर्चा में रहा ऑकुस समूह किन तीन देशों का समूह है? तो ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड किंगडम और यूएसए। आंसर सी। अब लास्ट डे में जो हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे थे उनको देख लेते हैं। राउरकेला स्टील प्लांट कहां पर है? भारत के उड़ीसा में। देखो ये से भी याद कर सकते हो, राउर उड़ीसा, जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो सात अप्रैल को हर साल वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में मनाया जाता है। अर्जुन एरिगेसी का संबंध किस खेल से है? तो अर्जुन एरिगेसी का संबंध है चेस से, मतलब शतरंज से। कंफर्म। तो यहां पर लास्ट डे के सभी क्वेश्चन हमने कवर कर लिए, क्वेश्चन ऑफ द डे के भी और आज के करंट अफेयर को भी हमने डिटेल में समझ लिया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, कमेंट में आंसर जरूर कीजिएगा क्वेश्चन के। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।